सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप। तो प्यारे बच्चों, आज के स्टूडेंट बात करने वाले हैं class7 hindi का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है कठपुतली। तो चलिए इसे देखते हैं, बहुत अच्छी पोएम, ध्यान से देखिए। कठपुतली गुस्से से उबली बोली, ये धागे क्यों है मेरे आगे पीछे। अब यहाँ प्यारे बच्चों, जो कठपुतली होती है उसे हाथ से कंट्रोल किया जाता है। किससे? हाथ से। हाथ से प्यारे बच्चों, अलग-अलग हाथ में, मतलब अलग-अलग अंगुलियों में अलग-अलग धागे बांधे जाते हैं, जो कि उसके अलग-अलग ऑर्गन से कनेक्ट होती है। जैसे एक पैर से हो गया, तो एक उसकी कमर से हो गया, एक उसके हाथ से हो गया, एक उसकी कोहनी से हो गया। तो उसके हर एक अलग-अलग पार्ट से उसका हर एक जो धागा होता है वो क्या होता है प्यारे बच्चों, यहाँ पे कनेक्ट होता है, ठीक है। उसे कठपुतली कहते हैं और उसे हाथों से चलाया जाता है। जैसे मान लीजिए प्यारे बच्चों, ये हाथों से इसका हाथ ऊपर कर देते हैं, ऐसे सर झुका देते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट का जो वर्क है अलग-अलग प्रकार की, वो कठपुतली कर सकती है, ठीक है। समझ में आया कठपुतली क्या होती है? तो प्यारे बच्चे, जो कठपुतली रहती है वो गुस्से से उबल जाती है, वो गुस्से से उसे मतलब बहुत गुस्सा आ जाता है। बोलती है कि ये धागे क्यों मेरे आगे पीछे है, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँव पे छोड़ दो, मतलब कि इन्हें तोड़ दो और मुझे मेरे पाँव पे छोड़ दो। सुनकर बोली और और कठपुतलियाँ कि हाँ, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद हुए, यानी कि अपने मन के आज़ाद हुए। तो प्यारे बच्चों, ये कहती हैं कि इस बात को जब एक कठपुतली बोलती है तो सभी कठपुतलियाँ बोलती हैं हाँ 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 हमें अमर कर दो, हाँ हाँ हमारे धागे तोड़ दो, हाँ हाँ ये सच कह रही है। तो उसके बाद सभी लोग ये कहते हैं कि बहुत दिन हो गए हम अपने मन के छंद हुए, हम अपने मन में आज़ाद नहीं हुए, हम अपने आप से क्या हो सके घूम ना पाए, ठीक है प्यारे बच्चों। फिर उसके बाद मगर पहली कठपुतली सोचने लगी, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। मतलब जो पहली कठपुतली थी प्यारे बच्चों, वो ये सोचने लगी कि ये मेरे मन में कैसी इच्छा जागी, ये तो बहुत ख़राब इच्छा है। तो मतलब कि ये कहती है कि ये मेरे मन में कैसी इच्छा जाग गई, एक कठपुतली इसमें से कहती है। अब वो ऐसा क्यों कहती है, चलिए इसके बारे में हम लोग थोड़ा डीप में जान लेते हैं, ठीक है। ये ऐसा नहीं कि ये पोएम सिर्फ अर्थ ही है, इस पोएम का दो अर्थ है। एक तो सांकेतिक अर्थ, यानी कि क्या कहना चाह रहे हैं हमसे कवि, एक वो अर्थ जो अभी अभी हमने देखा, अभी अभी देखा उसमें कुछ खास नहीं। एक कठपुतली कहती है कि हमें आज़ाद कर दो, तो सब कहने लगती है। फिर वो कहती है अरे ये मैंने क्या कह दिया, ठीक है। तो देखिए प्यारे बच्चों, कोई भी प्यारे बच्चों जो आदमी होता है वो क्या होता है, उसे नियमों के अंतर्गत रहना चाहिए। मतलब कि प्यारे बच्चों, कोई भी आदमी जो रहता है उसे रूल में रहना चाहिए, उसे डिसिप्लिन में रहना चाहिए, उसका कंप्लीट डिसिप्लिन उसे मेंटेन करना चाहिए, ठीक है प्यारे बच्चों। तो कभी-कभी क्या होता है प्यारे बच्चों, कुछ लोग जो होते हैं वो डिसिप्लिन को एक, हाँ, मतलब कि आप ही को यदि कहा जाए कि तुम्हें छः बजे उठना है, तुम्हें इतने बजे ब्रश करना है, तुम्हें इतने बजे पढ़ना है, तुम्हें इतने बजे ये काम करना है, तो आप लोग नहीं कहेंगे बैक यार कितना डिसिप्लिन मेंटेन करो, ये मत करो, वो मत करो, ये मत करो, वो मत करो, मुझे इन सब डिसिप्लिन से आज़ाद कर दो, ठीक है। तो उसी प्रकार से प्यारे बच्चों, कठपुतली भी ये कह रही है कि मुझे इन सभी धागों से आज़ाद कर दो, लेकिन फिर ये पाती है कि यदि ये इन सभी धागों से आज़ाद हो जाएगी, फिर इसके बाद ये अपना जो मतलब कि ये इसका जो काम है लोगों को प्रफुल्लित करना, वो ये नहीं कर पाएगी, तब ये लोगों को खुश नहीं कर पाएगी और ये अपने पैरों पे भी नहीं खड़ा हो सकती। उसी प्रकार से प्यारे बच्चों, जब हम लोग भी डिसिप्लिन को मेंटेन नहीं करते हैं, जब डिसिप्लिन मेंटेन नहीं होगा तो हम लोग भी अपने पैरों पे खड़ा नहीं हो सकते। एक और एग्जांपल दे दूं, जैसे मान लीजिए प्यारे बच्चों एक पतंग होती है, वो क्या होती है, वो धागे के दम पे कितनी ऊंचाइयों तक उड़ जाती है। अब प्यारे बच्चों यदि हम लोग उस धागे को ही काट दें और सोचें पतंग को क्यों ना इस धागे के बंधन से मुक्त कर दिया जाए, तो इस केस में क्या हो गया प्यारे बच्चों, ये जो पतंग रहे पतंग रहेगी वो टूट करके नीचे गिर जाएगी। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसके पास कोई डिसिप्लिन नहीं है, इसके पास कोई धागा नहीं है। तो मेन रूप से प्यारे बच्चों हमें यही सीख देने को कह रहे हैं। कौन कह रहे हैं? हमारे जो कवि हैं भवानी प्रसाद मिश्र। ठीक है, तो इसका सांकेतिक अर्थ ये था। तो बस आज की स्टूडेंट, यदि आप लोग प्यारे बच्चों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए, बिल्कुल ही फ्री है, इसमें आपका कोई भी कॉस्ट नहीं वाले है, खाली जीरो पॉइंट फाइव परसेंट लोग ही सब्सक्राइब करते हैं। तो प्लीज़ प्यारे बच्चों सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर लिए होंगे, यदि नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। सो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।